वे टू सलेरी जब हम जनकपूर के रास्ते आते हैं तो सिंदू गड़ी होते हुए खुरकोट आना होगा और खुरकोट से बहुत ही सिंपल रास्ता है वो सीधा सोलू आता है यह तीनो एक ही है क्योंकि होलू को डिस्टिक का जो सदर वो काम मुझाले है वो सलेरी है स्लेरी आने के लिए पुटकोटा जाना है उक पुटकोड से लूप में लिए सलेरी के लिए जानी के लिए तुकिन टिर्च जाना है जो भी वहाहन है ये पर अपर रासते सम्नों निकलेंगे गए बारवजे, बारवजे के आज़ पास तकी मिलता है, तो कि लगवा में वह साथ से हाथ कंटे या फिर आखता वेज़र कराब है, उदर रटे भी लगवेशा है, फिसकर हां तक मैं है, हम उठोड से चलेरी के लिए वागू मिल जाएगा, और उसे हम चलेरी आकर रूप फिर हमारी ट्रेकिंग पूरी तरीके से सुरू ही रहती है, परनाशे के पहले भी हमको चल की ही जाना है, तो इस प्रकार भूट ही आसंधा है, अगर हम प्लेन सर्थे नहीं आना चाहते हैं, तो प्लेन में बहुत कर्चा पड़ता है, तो एक 30 आरुपे आना जाना होता है, उसकी जगह पे गर्बने फोर्विलर से आते हैं मतलब करके फोर्विलर से आते हैं तो हम 14-15 सुर्वे में कुर्पोट से बहुत सकते हैं सलेरी से फिर जो वहां है वो 2300 रूपे लेगा तो खनिया कोट करके एक जगह है वहां पहुंच जाएंगे और वहां से हम पैदल चलके नामचे पहुंच जाएंगे और नामचे के आगे फिर एवी सी ट्रैक चलता रहेगा तो इस परकार बहुत ही आसान है इवी सी पहुंचना अगर काटमांडू से हम आते हैं तो काटमांडू से भी सीधा मतलब कि टैक्सी मिल जाती है शेहरिंग टैक्सी अगर मिलेगी तो लब पचीस सो रूपे का प्रियर लगेगा और अगर पुस्कर के आइंगे तो यह जानते नहीं थे तो हम लोग को खुरकोट में ही एक टैक्सी बहुत अच्छे थे लोग नेपाल के रनने वाले और फिर हम लोग सेलेरी पहुंच गया इस पर हम लोग यात्रा बहुत ही वेदर खराब होने काड़ हम लोग आगे का ट्रैक नहीं कर पाएं फिर नेक्स ताइम हम लोग आएंगे तो यह समझ जो हो गई है तो एवीशी का ट्रैक हम लोग करेंगे ठीक है बहुत-बहुत धन्यबाद